यार पार किये हैं जुल्म की सीमा पार कर दी अठारत तारी को पूरा भारत रेल चक्का जाम करेंगे आप लगातार हम पर हमला कर रहे हैं किसान से बरा आप तक बादीन के लिए कोई नहीं दाइसों से उपर किसान मर गया है पुल्मामा में जवान सहीद हो गई आज तक उसे नोक्री नहीं मिली पैसा नहीं मिला किसान मर गए उसके घर पर एक बार भी नहीं गए एक रुपया नहीं दिया बोला कि हम किसान को नहीं जानते कौन मर गया यह सदन में कृषी मंत्री ने कहा जैसे नितिश कुमार ने कहा कितने अपराधी हमको पता नहीं पत्रकार हमको बता दे जबकि CDR में इसकी रिपोर्ट है कि एकैस मंत्री पर अपराधी का मुकर्मा दर्जिया उसी तरह नरेंदर मोदी जी को आज तक जानकारी नहीं मिली कि धाइसो किसान कम मड़ गए नरेंदर मोदी जी सदन में गुलाम नवी आजाद के लिए आँसू बहाते हैं लेकिन किसान के लिए नवरीद गोली लगी उसके लिए और पुल्मामा के लिए कभी आँसू नहीं बहाते और उल्टे ही भारत में पाकिस्तान और ही चीन पर रहने वाला आतंगबादी अब नहीं रह गया भारत में सबसे बड़ा कोई आतंगबादी नरेंदर मोदी जी के नजर में और निनेताओं के नजर में है तो आस्सर्ज होगा वह सिर्फ किसान बच गया है इसलिए किसानों ने ये टाय कर लिया कि हम 21 नहीं 63 फसल पर हमको MSP चाहिए तीनों कानून को वापस लो हमें बजार दो हमें मंडी दो हमें खुद राइट दो या नहीं तो किसानों की करंसी आप अलग कर दो हम दिमांड करते हैं कुछ मत करो किसानों की करंसी को अलग कर दो और हमें हमारे किम्मत का मेहनत का दाम लगाने दो जो C2 का जो मामला है उनाइस्टो नहीं अब हम 2429 रुपिय की मांग करते हैं बिहार में 2600 से MSP कानून खतम हो गई कहीं भी कुदाम नहीं है, मंडी नहीं है, बजार नहीं है कॉपरेटिव सिस्टम नहीं है और उल्टे पानी और विजली पर बोज बढ़ा दी गई टैक्स बढ़ा दिया गया गैस की किम्मत 50 रुपिया डेली बढ़ती है मां पर सबसे ज़्यादे असर घर पे दीजल पर सबसे ज़्यादे असर किसानों पर इसलिए लड़ाई मरो के साथ आगे बढ़ेंगे इस गयाक ने इतिहास की तारीख तैकी है मुझे उमीद है आज की किसान रैली यहीं से बिहार के लिए की इतिहास तैक करेगा मगत की धर्ती पर हम पानी चाहिए तस डेम बंद है मदगत के कोई पानी नहीं है वगल में तिन-तिन डेम जो आज किसानों ने मुद्दा उठाया उस बढूत में पानी नहीं है डेम का नाम बारिगामा मस्गान मज्गाμा पैन तिलिया डे डेम और जटनी पैन रदलाई है कि वाधा करने के बाद आस तक पानी नहीं मिली मगत को इस पानी की लड़ाई आर पार्क से हम यहां से सुरू करने आये हैं 18 तारीक भारत बंद में जनाधिकार पार्टी रेलवे लाइन पर सोएगी हमारे एक एक वरकर गोली चलाना हो चला लेना जब तक यह कानून खतम नहीं होगा और 21 नहीं 63 फसल पर MSP लागू नहीं होगा तब तक यह आंदोलन चड़ेगा जितनी गोली चलाना हो चला